नमस्कार बच्चों मेरा नाम प्रदीप सिंग भाटिया है और आज मैं आपको ग्यारवी कक्षा के अर्थ शास्तर का सात्वा अध्याए जिसका नाम रोजगार संबृद्धी है पढ़ाऊंगा इस अध्याए में मैं आपको रोजगार, बेरोजगारी क्या होती है, रोजगार कितना और किन शित्रों में पाया जाता है, बेरोजगारी का देश में क्या हाल है, इन सब के बारे में बताऊंगा श्रमिक श्रमिक कौन होता है श्रमिक वह व्यक्ति होता है जो अपनी जीवी का के लिए किसी प्रकार के रोजगार में लगा होता है वह किसी ऐसी उत्पादन संबंदी क्रिया में लगा होता है जिसके द्वारा अर्थविस्था में वस्तूओं और सेवाओं के उत्पादन में सहायता मिलती है एक अर्थवेस्ता में निश्चित वर्ष में निश्चित समय में उत्पादित सभी अंतिम वस्तूओं और सेवाओं का मौदरिक मुल्य सकल घरेलू उत्पाद कहलाता है और इन सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं को उत्पादित करने का पूरा जिम्मा श्रमिक के उपर होता है हम यह कह सकते हैं कि कोई भी श्रमिक जो उत्पादन क्रिया में लगा हुआ है वह किसी ना किसी प्रकार से देश के सकल घरेलू उत्पादन की प्रक्रिया में योगदान देता है श्रमिक यदि किसी वस्तु का उत्पादन करता है तो वह उत्पादित वस्तु का मुल्य ही एक देश के घरेलू उत्पाद में जोड़ा जाता है आर्थिक क्रियाओं से जुड़े व्यक्ति श्रमिक कहलाते हैं और यही श्रमिक श्रम्बल बनाते हैं श्रम्बल वास्तव में कारेशील व्यक्तियों की कुल संख्या होती है एक अर्थियस्ता में रोजगार की स्थिती इस बात पर निर्भर करती है कि विभिन आर्थिक क्रियाओं में कितने व्यक्तियों को कारे का अवसर प्राप्त होता है श्रमिक को मुख्य रूप से हम दो भागों में बाटते हैं एक स्वनियोजित तथा भाड़े के मजदूर भाड़े के मजदूर भी दो परकार के होते हैं अनियमित मजदूर एवं नियमित मजदूर स्वण योजित वह व्यक्ति होता है जो अपने ही व्यपार तथा काम धंदे में कार्य करता है मान लिजी एक छोटा दुकानदार, एक पानवाला, नाई, मोची यह सभी स्वण योजित व्यक्ति कहलाते हैं और इन सभी को पुरसकार के रूप में लाब प्राप्त होता है। इन सभी व्यक्तियों के उत्पादन के सभी साधन स्वेम के होते हैं। भूमी, पूंजी, श्रम, उद्यम इन सब पर इनका अधिकार होता है। भारत में लगभग पचास प्रतिशत शंबल स्वन योजित है। इस खेतर में पुरुष तथा महिलाएं दोनों का ही योगदान होता है। भाड़े के मजदूर में वह व्यक्ति आते हैं जो दूसरों के लिए काम करते हैं। अर्थात कहीं पर नौकरी करते हैं। अपनी सेवाएं दूसरों को देते हैं और पुरुषकार के रूप में उन्हें वेतनेवं मजधूरी प्राप्त होता है। भाड़े के मजदूर में अणियमित मजधूर आता है। यह वहवेक्ती होते हैं जिन्हें उनके मालिक अत्वा नियोजक स्थाई रूप से कार्य में नहीं लगाते और उन्हें किसी भी सरकारी सामाजिक सुरक्षा का भी लाब प्राप्त नहीं होता जैसे एक छोटी दुकान में काम करने वाले एक दो लोग एक दो मजदूर इन लोगों को सरकार की किसी भी प्रकार की सुविधा नहीं प्राप्त होती भारत में लगभग 33 प्रतीशत लोग अनियमित मजदूर के रूप में कार्य करते हैं अब आता है नियमित मजदूर यह वहवेक्ति होते हैं जो किसी कार्य में नियमित रूप से लगे हुए होते हैं तथा इने सभी सरकारी योजनाओं का लाभ भी मिलता है सामाजिक सुरक्षा मिलती है हम यह भी कह सकते हैं कि अनियमित मजदूर एक प्रकार से ध्याड़ी मजदूर नियमित मजदूर एक प्रकार से जो एक आफिस में जाता है नौकरी करता है जिसे महीने के अंत में तन्खा मिलती है अब हम पढ़ेंगे श्रम आपूर्ती एवं श्रम बल श्रम आपूर्ती के अंतरगत श्रम की वह मात्रा आती है जो अपनी इच्छा से कारे करने के लिए तयार होते हैं जबकि श्रम बल के अंतरगत वह व्यक्ति आते हैं जो वास्तव में काम कर रहे हैं और काम करने के इच्छुक हैं मजदूरी दर से इनका कोई संबंद नहीं होता श्रम बल के अंतरगत वह व्यक्ति भी आता है जो काम कर रहा है वह व्यक्ति भी आता है जो काम ढूंड रहा है श्रम आपूर्ती अर्थात कुल श्रमिक एक अर्थवेस्तान इसके अंतरगत वहे व्यक्ति भी आते हैं जो कारे करने के इच्छुक हैं परन्तु उन्हें कारे नहीं मिल पाता कहीं न कहीं वहे बेरोजगार हैं श्रम की दर ग्याद करने के लिए बेरोजगार व्यक्तियों की संख्या को श्रम बल से विभाजित कर दिया जाता है यह दर एक प्रकार से यह बताती है कि पिछले वर्ष, पिछले पाँच वर्ष में श्रमीकों की संख्या में कितनी वृद्धी, कितनी कमी, कितना परिवर्तन हुआ है भारत में श्रम बल लगभग 300 मिलियन अर्थात 46 करोड व्यक्ति है श्रम बल में मुख्य रूप से 19 से 60 साल तक के लोग लिये जाते हैं इसका लगभग अर्थात 46 करोड व्यक्तियों का लगभग 70 प्रतीशत श्रम बल गाउं में है अर्थात ग्रामीन शेतरों में हैं एवम लगभग 30 प्रतीशत ही शहरी शेतरों में है भारत में श्रम्बल में अधिकांच भाग पुरुषों का है इसका लगभग सत्तर प्रतीशत भाग पुरुष एवं तीस प्रतीशत भाग महिलाएं है अर्थात श्रम्बल में कुल संख्या में पुरुषों का अधिक योगदान है और महिलाओं का योगदान कम है गाउं में श्रम्बल के एक तिहाई भाग महिलाए हैं और शहरी शेत्रों में श्रम्बल का पाँचवा भाग महिलाए हैं श्रम्बल का एक बड़ा भाग ग्रामीन अर्थवयस्ता पर आधारित हैं भारत में गाउं में श्रम्बल का लगभग दो तिहाई भाग रोजगार प्राप्त करता हैं परन्तु इसका सकल घरेलू उत्पादन में योगदान एक तिहाई है ऐसा इसलिए हैं क्योंकि गाउं मे अधिकतर लोग कहीं न कहीं क्रिशी पर निर्भर करते हैं और क्रिशी शेतर में जहां दो व्यक्तियों की ज़रूरत हैं वहां पांच लोग काम कर रहे हैं तो एक प्रकार से कहीं न कहीं वह श्रम्बल का एक भाग हैं वह तीन व्यक्ति छिपी हुई बेरोजगारी के अंत का प्रतिशत गाउं की अपेक्षा कम होता है। अर्थात ग्रामीन शेत्रों में महिलाएं अधिक कारे करती हैं जबकि शहरी शेत्रों में महिलाओं के कारे करने की दर बहुत कम है। महिलाओं को कम रोजगार प्राप्त होने का एक राष्ट के आर्थिक और सामाजिक पिछले पन का प्रतीख है। जब तक अर्थव्यस्ता में महिलाओं को रोजगार के अधिक से अधिक अवसर नहीं दिये जाएंगे तब तक अर्थव्यस्ता में आर्थिक और सामाजिक पिछडापन दूर नहीं हो पाएगा अगला भाग आता है सहभागिता सहभागिता क्या होती है इससे अभी प्राए उत्पादन क्रिया या उत्पादन की गतिविधी में लोगों की सहभागिता से है अर्थात एक अर्थव्यस्ता में उत्पादन करने के खित्रों में महिलाओं का योगदान कितना है पुर्षों का योगदान कितना है यह ग्यात किया जाता है इसे ग्याद करने के लिए देश की कुल जन संख्या तथा कारेबल के अनुपात का अध्यन किया जाता है देश की कुल जन संख्या एवं कारेबल शहरी शेतरों में सहभागिता की दर लगभग 34 प्रतिशत है वहीं ग्रामीन शेतरों में यह दर 42 प्रतिशत है इसका अभी प्राय क्या हुआ कि ग्रामीन शेत्रों में अधिक लोग कहीं न कहीं कार्य कर रहे हैं जबकि शेहरी शेत्रों में यह कम है इसका मैं आपको एक उधारन देता हूँ एक 20 साल का नौजवान जो गाओं में रहता है एक 20 साल का नौजवान जो शेहर में रहता है गाओं में रहने वाले उस व्यक्ति को बहुत जल्दी ही कहीं न कहीं किसी न किसी रूप में कार्य करते हुए देखा जा सकता है वहीं शेहरों में वहें 20 साल का जो व्यक्ति है वहें अभी आगे पढ़ाई करता है 24 साल 25 साल तक वहें केवल पढ़ाई करता है उसके बाद वहें श्रम बल में अपना योगदान देता है सहभागिता देता है गाउं में यह सहभागिता की दर कहीं न कहीं अधिक है इसके कई कारण है शहरी शेतरों की तुलना में गरामी शेतरों में सहभागिता दर इसलिए भी उची है क्योंकि गरामी शेतरों में लोगों की आवशक्ताइं बहुत जल्दी पूरी नहीं हो पाती वह कहीं ना कहीं जल्द से जल्द विभिन कार्यों में लग जाते हैं गरामी शेतरों में लोगों के पास आए अर्जित करने के साधन भी बहुत कम है गाउं में बहुत से बच्चे स्कूल, कॉलेज या अन्य प्रशिक्षन संस्थान में नहीं जाते और अगर जाते भी हैं तो वह जल्द ही इन संस्थानों को छोड़ देते हैं कई बच्चे केवल पांचवी तक पढ़ते हैं फिर पढ़ाई छोड़ देते हैं कई बच्चे दसवी तक पढ़ते हैं पढ़ाई छोड़ देते हैं प्रदु शहरों में ऐसा बहुत कम होता है शहरी शित्रों में रहने वाले लोग बहुत अधिक उम्र तक स्कूल बहुत अधिक उम्र नहीं तो 22-23 साल की उम्र तक स्कूल एवं कॉलेज या अन्य प्रशिक्षन संस्थाओं में जाते रहते हैं जिससे वह अपनी कुशलता और योग गिता के अनुसार सही रोजगार ढूनने में समर्थ होते हैं शहरी शित्रों की तुलना में ग्रामीन शित्रों में महिलाओं की सहभागिता की दर बहुत उंची है क्योंकि ग्रामीन शित्रों में निर्धनता औरतों को महिलाओं को रोजगार के अवसर तलाश करने के लिए विवश्च कर देती है कहीं न कहीं ग्रामीन शेतरों में महिलाएं एक श्रमिक के रूप में कारे करती है जैसे मन्रेगा की योजना हम जानते हैं मन्रेगा की योजना शेहरों में तो नहीं है केवल ग्रामीन शेतरों में है गाओं में है और इस योजना में कहीं न कहीं महिलाओं का योगदान महिलाओं की सहभागिता की दर बहुत अधिक है जबकि शहरी शित्रों में लोग महिलाएं उची आए अरजित करने में सक्षम होते हैं वह अधिक आए अरजित करने के उदेश्य से और अधिक पढ़ाई करते हैं और अधिक अच्छी शिक्षा प्राप्त करने का प्रियत्न करते हैं अब मैं आपको भारत में स्वर नियूजित तथा भाड़े के मजदूर की तुलना करके बताता हूँ भारत में शहरी शेतरों में लगभग 42 प्रतीशत श्रमिक स्वर नियूजित हैं और 58 प्रतीशत श्रमिक भाड़े के मजदूर हैं इसी प्रकार ग्रामीन शेतरों में लगभग 56 प्रतीशत श्रमिक स्वर नियूजित हैं और यह दर केवल 44 प्रतिशत भाड़े के मजदूरों की है शहरी शेत्रों की तुलना में ग्रामीन शेत्रों में सुवा नियो जन अधिक है ऐसा इसलिए है क्योंकि ग्रामीन शेत्रों में गाओं में अधिकतर सभी लोगों के पास अपनी भूमी होती है खेती करने के लिए जब वह व्यक्ति अपने खेत में खेती करता है तो वह कहीं न कहीं स्वर नियूजित शेत्र के अंतरगत आता है शेहरी शेत्र में लोग कुशल हैं तथा वह कार खानों में दफ्तर में काम करते हैं परंतु ग्रामीन शेत्रों में लोग अपनी खेती के लिए काम करते हैं हम जानते हैं कि ग्रामीन शेत्रों में नौकरी के इतने अफसर प्राप्त नहीं होते हैं क्योंकि वहाँ इतने अधिक कार खाने दफ्तर नहीं है अब हम आगे पढ़ेंगे भारत के वियवसाईग धांचे के बारे में वियवसाईग धांचा अर्थात एक देश में जितने भी श्रमिक हैं, श्रम बल है वहें किन-किन शित्रों में लगा हुआ है उनका प्रतिशत क्या है उसका अध्यन करेंगे भारत में कुल कारेबल का लगभग 48 प्रतिशत भाग प्रात्मिक शित्र में लगा हुआ है प्रात्मिक शित्र अर्थात क्रिशी एवं उससे संबंदित क्रियाओं का शित्र इसी प्रकार लगभग 18 प्रतिशत भाग द्वित्यक शित्र में लगा हुआ है द्वित्यक शित्र के अंतरकत उद्योग आते हैं कारखाने आते हैं बड़े उद्योग छोटे उद्योग लगू उद्योग यह आते हैं लगबग 23 प्रतिशत श्रमिक एवं कार्यबल 33 शित्रों में रोजगार प्राप्ट कर रहा है 33 शित्र के अंतरगत सभी प्रकार की सेवाएं आती हैं जैसे बेंकिंग अगला आता है नौकरी रहित सम्वृध्धी इससे अभिप्राय उस स्थिती से है जिसमें देश के सकल घरेलू उत्पादन की दर में तो व्रिद्धी हुई परन्तु रोजगार के अवसरों में उस अनुपात में व्रिद्धी नहीं हुई अर्थात एक अर्थविस्ता की भारत की घरेलू आय तो बड़ी लेकिन उत्पादन बड़ा लेकिन रोजगार के अवसर नहीं बड़े इसका अर्थ है कि अर्थविस्ता में अत्रिक्त रोजगार के स्रजन के बिना ही वस्तूओं और सेवाओं का अधिक उत्पादन हो गया ऐसा तब भी हो सकता है यदि नई तकनीक का प्रियोग किया जाये तकनीकी विकास हो जहां पहले चार श्रमिक कारे करते थे उसी कारे को करने के लिए अब एक श्रमिक की आवशक्ता है परंतू उत्पादन की दर और कुल उत्पादन उतना ही है पिछले कुछ समय में भारतिये लोग नौकरी रहित संबृद्धी की ओर संकेत कर रहे है सन 1991 में जब देश में आर्थिक सुधार आरंब हुए तो हमारी अर्थवयस्ता निश्चित रूप से पहले से अधिक सक्रिय हो गई भारत में काफी लंबे से नौकरी रहित संबृद्धी की स्थिती चल रही है अब हम पढ़ते हैं शम्बल का अनियती करण और अनियती करण से अभी प्राय जिसमें समय के साथ भाले पर लिये गए श्रमीकों के प्रतिशत में बढ़ने की प्रवर्थि पाई जाती है भारतिया अर्थिवस्ता में यह प्रक्रिया सन 1992 से सन 2000 तक देखी गई स्वणियोजित श्रमीकों का प्रतिशत लगातार घटता गया जबकि भाले पर लिये गए नियमित श्रमीकों का प्रतिशत बढ़ता गया स्वणियोजित कारेबल कहीं न कहीं कम हुआ और भाले के मजदूर लगातार बढ़ते गए अनौपचारिक करण के अंतरगत रोजगार को दो भागों में बांटा जाता है अपचारिक शेतर इसे संगढ़ित शेतर कहते हैं और एक अनौपचारिक शेतर आपचारिक शेत्र मुख्य रूप से वहक शेत्र होता है जिसमें दस या उससे अधिक श्रमिक कार्रे करते हैं और इस शेत्र में कार्रे करने वाले श्रमिकों को सरकार के द्वारा लागू की गई सभी योजनाओं का फाइदा मिलता है सरकार के द्वारा बनाए गए कानून उन पर लागू होते हैं कहीं न कहीं इन्हें बहुत अधिक फायदा मिलता है जैसे किसी व्यक्ति द्वारा नोकरी करना एक कार खाना एक उद्द्योग जहां दस से अधिक सो लोग सो शमिक, पचास शमिक कार्य करते हैं वह आपचारिक शितर कहलाता है दूसरी ओर अनापचारिक शितर असंगठित शितर इसमें ध्याड़ी मझदूर आते हैं छोटी छोटी दुकानों में काम करने वाले लोग आते हैं इन्हें सरकार द्वारा जो भी योजनाय बनाई जाती हैं उनका कोई लाब प्राप्त नहीं होता इसके अंतरगत श्रमिकों की संख्या दस से कम होती है आशा करता हूँ आज का अध्याय आपको अच्छा लगा होगा आपको समझ आया होगा नमस्कार झाल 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 झाल